हाँ तो भैया जी, अगर आपका इंटरनेट बहुत ही ज़्यादा स्लो है, अगर आपका net jaldi khatam ho jata hai या फिर आपका बैटरी बैकअप बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिल रहा है, तो इन तीनों प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपके फ़ोन के तीन ऐसे हिडन सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, जिन सेटिंग को करने के बाद आपका ये प्रॉब्लम परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा। तो कृपया करके आप इस वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक वॉच करिएगा। जैसे मैं अपने फ़ोन पर सेटिंग कर रहा हूँ, वो सेटिंग आपको अपने फ़ोन पर करना होगा। सेटिंग थोड़ा सा टफ है तो ध्यान से देखना होगा आपको, और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। तो बॉस, ये तीनों हिडन सेटिंग को करने के लिए आपको आना है अपने फोन पर। आने के बाद अपने फोन की सेटिंग को ओपन कीजिए। Then यहाँ पर आपको दिख जाएगा अबाउट फोन का ऑप्शन सबसे ऊपर। अगर आप एम आई का फोन यूज कर रहे हो, अगर आप अदर फोन यूज कर रहे हो तो आपको सबसे नीचे दिख जाएगा अबाउट फोन का ऑप्शन, ठीक है। तो आपको सीधा अबाउट फोन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जैसे कि मैं एम आई का फोन यूज कर रहा हूँ, यहाँ पर मेरे को शो हो रहा है M I U I version. अगर आप अदर फोन यूज कर रहे हो तो आपको जाना होगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर, और वहाँ पर जाने के बाद आपको दिख जाएगा बिल्ड नंबर। तो आपको बिल्ड नंबर पर ऐसे सात बार क्लिक करना है, जैसे कि M I U I version पर सात बार क्लिक करना है एम आई के फोन पर, ठीक है। तो ये क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा एक स्मॉल नोटिफिकेशन, जैसे कि आप देख सकते हो मेरे स्क्रीन पर शो हो रहा है। ये नोटिफिकेशन आने के बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिए। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन, तो यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्ट नीचे की तरफ आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा Developer Options, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा, तो आपको डायरेक्ट नीचे की तरफ आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट्स, ठीक है। तो इस ऑप्शन को आपको डिसेबल करना है अगर आपके फोन पर एनेबल है। इससे क्या होगा कि आपके फोन पर जो भी सिस्टम अपडेट रहेगा, सॉफ्टवेयर अपडेट रहेगा, वो ऑटोमेटिकली हो जाता है अगर ये एनेबल रहता है, जिससे कि आपका डाटा बहुत ही ज़्यादा कंज्यूम होता है। अगर ये ऑफ कर देंगे तो आपका डाटा नहीं खर्च होगा, आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। इस नोटिफिकेशन को देख के आप किसी का भी वाईफाई लगा के अपने इस अपडेट को कर सकते हो और आपका डाटा भी बच जाएगा। सेकंड जो सेटिंग है वो आपको यहाँ से डायरेक्ट नीचे की तरफ आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो वाईफाई स्कैन थ्रोटलिंग, ठीक है। तो इस ऑप्शन को आपको एनेबल करना है। इससे क्या होगा, जैसे कि आप नीचे की तरफ देख सकते हो reduces battery drain and improve network performance, ठीक है। तो आपका ये जो प्रॉब्लम है बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम, वो पूरी तरह से इस सेटिंग को ऑन करने के बाद सॉल्व हो जाएगा और आपका इंटरनेट दो गुना तक ज़्यादा फास्ट हो जाएगा इस सेटिंग को एनेबल करने के बाद। तो इस सेटिंग को आपको जरूर से एनेबल करना है अगर आपके फ़ोन पर ऑफ है। ये सेम developer option पर आपको देखने को मिल जाएगा। थर्ड जो सेटिंग है वो आपको वाईफाई स्कैन थ्रोटलिंग के ठीक नीचे आपको दिख जाएगा मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव। इससे क्या होता है, अगर आपका डाटा ऑन है और आप किसी की वाईफाई से कनेक्ट करते हो अपने फ़ोन को, तो तुरंत ही आपका डाटा ऑफ हो जाता है, जिससे कि आपका वाईफाई से कनेक्ट हो जाता है और इंटरनेट आपका वाईफाई से चलता है। तो इस दौरान इस सेटिंग को अगर आप ऑन कर लेंगे तो आपका जो वाईफाई कनेक्टेड है और डाटा भी कनेक्टेड है, तो ये डाटा ऑन रहने के बाद भी वाईफाई कनेक्ट होगा और दोनों नेट एक साथ चलेगा, जिससे कि आपका इंटरनेट फाइव जी से भी स्पीड पर चलेगा। इस सेटिंग को आप ज़रूर ऑन कर लेना। अगर आपका इंटरनेट स्लो चल रहा है तो आप इस ट्रिक को अप्लाई करके आपका इंटरनेट पाँच गुना तक ज़्यादा बढ़ा सकते हो। दोस्तों ये तीनों हिडन सेटिंग करके आप अपने फ़ोन की बैटरी इशू और स्लो इंटरनेट प्रॉब्लम को पूरी तरह से सॉल्व कर सकते हो। I hope इस वीडियो से मैं आपको अच्छी तरह से समझा पाया हूँ कि किस तरह से इस सेटिंग को अपने फ़ोन पर करना है। अगर वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ यार वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर न्यू हो तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।